Hello friends, welcome to Xmart creator. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरह से आप अपने मोबाइल में jio cinema ऐप को चलाइएगा और उसे कैसे चालू कीजिएगा। तो इसे सीखने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक ध्यान से देखते रहिएगा। तो इसके लिए सबसे पहले क्या करना है, आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन कर लेना होगा। प्ले स्टोर के ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, ऊपर में सर्च आइकन पर एक क्लिक करना है और आपको यहाँ पर jio cinema टाइप करके आपको यहाँ पर सर्च करना होगा। सर्च करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस है जो देखने को मिलेगा। तो उसके बाद आपको इस पर क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर इंस्टॉल करने का ऑप्शन है जो मिलेगा। तो आपको इस पर क्लिक करके सबसे पहले jio cinema ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर पहले से करके रखा है, इसलिए यहाँ पर ओपन करने का ऑप्शन है जो देखने को मिल रहा है। तो उसके बाद आपको क्या करना होगा, इसे ओपन पर क्लिक कर देना है। तो jio cinema ऐप के ओपन हो जाने के बाद आपको क्या करना है, नीचे में आपको मोर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और उसके बाद आपको यहाँ पर लॉगिन वाले ऑप्शन पर एक क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर जैसा कि अभी टाटा ipl 2023 से स्टार्ट होने वाला है, तो jio cinema ऐप को यूज करने के लिए आपको जियो सिम की कोई ज़रूरत नहीं है। तो सिंपली आप किसी भी सिम के नंबर्स को आप jio cinema में लॉगिन करके आप यहाँ पर टाटा ipl देख सकते हैं या jio cinema ऐप को यूज कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर है जो टाइप कर लेना होगा। तो मैंने अपने we I SIM का नंबर है यहाँ पर टाइप कर लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पर कंटिन्यू कर लेता हूँ। तो कंटिन्यू पे करते हैं पर आपको ओ टी पी ऑटोमेटिक है जो वेरिफिकेशन हो जाता है और आपकी ये आईडी है जो यहाँ पर लॉगिन हो जाएगी। उसके बाद jio cinema ऐप पर टाटा ipl देखने के लिए आपको क्या करना होगा, टाटा ipl वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको क्या करना होगा, शेड्यूल वाले ऑप्शन पे आ जाना है। शेड्यूल वाले ऑप्शन पे आने के बाद सबसे पहला आज मैच है जो 31 मार्च को है, जो गुजरात और सीएसके के बीच में है, जो साढ़े सात बजे स्टार्ट होगा। तो जैसे ही साढ़े सात बजेगा उसके बाद आपको इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपको यहाँ पर लाइव का ऑप्शन है जो देखने को मिल जाएगा। अभी अपकमिंग शो कर रहा है, तो सिंपली आप इसे यूज कर सकते हैं। jio cinema आपको जिस लैंग्वेज में चलाना चाहते हैं आपको क्या करना होगा, नीचे स्क्रॉल करना है और आप इसे स्क्रॉल करके आप सिंपली सेलेक्ट कर सकते हैं कि jio cinema ऐप को आप किस लैंग्वेज में चलाना चाहते हैं। तो आपको यहाँ पर बहुत सारे लैंग्वेज है जो देखने को मिल जाएंगे, तो उस लैंग्वेज में आप अपने jio cinema ऐप को यूज कर सकते हैं। तो मैं सिंपली यहाँ पर किसी एक वीडियो को सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो jio cinema ऐप पर वीडियो को चालू करने के बाद आपको क्या करना होगा, इसे फुल स्क्रीन पे कर देना है। तो फुल स्क्रीन हो जाने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस है जो देखने को मिलेगा। तो अगर आप चाहते हैं jio cinema ऐप पर वीडियो के ब्राइटनेस को कम करना, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर क्लिक करना है और आपको इसे सिंपली स्क्रॉल करके नीचे कर देना है। इसके बाद आपका ब्राइटनेस है जो कम हो जाएगा। या अगर आप चाहते हैं jio cinema ऐप के वीडियो क्वालिटी को कम करना या ज़्यादा करना, तो आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर medium, standard, high, H D, full H D ये सारे ऑप्शन है जो देखने को मिल जाएंगे। तो जिस वीडियो क्वालिटी में आप देखना चाहते हैं आपको उसे सेलेक्ट करना है।
और सिंपली आप इसे क्या करते हैं, अगर बढ़ाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर टेन सेकेंड का आप यहाँ पर वीडियो को बढ़ा सकते हैं और इसे बैक भी कर सकते हैं, या सिंपली आप क्या है इसके स्पीड को भी बढ़ा सकते हैं और घटा सकते हैं। तो इस तरह से आप भी बहुत ही आसानी से अपने मोबाइल में jio cinema ऐप को चला सकते हैं और वीडियो सिनेमा मूवी है या सिंपली मैच ipl है जो देख सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा।